मंच पर नितिन गडकरी बैठे हुए थे और तेजस्वी यादव को मंच पर रोहतास में बोलने का मौका मिलता है और 33 साल के युवा तेजस्वी यादव मंच पर चढ़कर भाषण तो देते हैं, लेकिन साथ में उनके भाषण का एक ऐसा अंश भी है जिसमें तेजस्वी यादव कहते हैं कि हम नितिन गडकरी साहब आए हैं तो इनकी सरकार से कुछ मांगना चाहते हैं। यह खबर इसलिए जरूरी है ताकि आपको मालूम चल सके कि जो आदमी बिहार के बारे में सोचता है वो किसी पुल के उद्घाटन में भी बिहार के बारे में सोचता रहेगा और केंद्र की सरकार से बिहार के लिए अपना हक और हुकूक मांग लेगा। तेजस्वी यादव नितिन गडकरी जी को कहते हैं कि देखिए, हम लोगों को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलना चाहिए, पूर्वांचल एक्सप्रेस को आप सीधा भागलपुर तक ला दीजिए। और इसके अलावा तमाम रोड का उदाहरण देकर तेजस्वी यादव एक लिस्ट लेकर आए थे जो बोल रहे थे वो नितिन गडकरी को, और सुनकर लग रहा था मानो तेजस्वी यादव को मौका मिला है और वो मौका कोई पांचवी क्लास की बच्चा जैसे छोड़ना नहीं चाहता है। तेजस्वी यादव भी ये मौका छोड़ना नहीं चाहते थे। नितिन गडकरी और तेजस्वी यादव की मुलाकात, नितिन गडकरी और तेजस्वी यादव की दोस्ती पुरानी है। तेजस्वी यादव ने वो किस्सा सुनाया जब वो पहली बार विधायक बनकर आए और पथ निर्माण विभाग जब उनको दिया गया, तब जब नितिन गडकरी से उनकी मीटिंग हुई तो नितिन गडकरी जी ने कितना अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। तेजस्वी यादव ने बताया कि नितिन गडकरी नेता नहीं है, अपितु एक प्रोग्रेसिव नेता है जो पार्टी और दल से उठकर सिर्फ विकास की बात करते हैं। लेकिन इन सब बातों के अलावा जिस बात ने मेरे ध्यान को बहुत ज्यादा खींचा वो ये था कि मंच पर नितिन गडकरी बैठे थे और नितिन गडकरी भारत के प्रधानमंत्री नहीं है, लेकिन फिर भी तेजस्वी यादव के मन में जो बातें थी तेजस्वी ने भरे मन से उन बातों को कह दिया। तेजस्वी यादव वहां भी नीतीश कुमार को नहीं भूल रहे थे, वो बार-बार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली बात कह रहे थे और अंततः तेजस्वी यादव ने कह दिया कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा और पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को भागलपुर तक लाना होगा आप लोगों को। और ये सब सुनकर लोग लहालोट हो रहे थे। तेजस्वी यादव के बारे में जब कहा जाता है तो कहा जाता है कि वो नौवीं फेल हैं, उनको पास डिग्री नहीं है, जब डिग्री नहीं है तो ज्ञान नहीं होगा। लेकिन तेजस्वी यादव ने आज गडकरी के सामने जो भाषण दिया है उस भाषण से यह प्रतीत होता है कि तेजस्वी यादव के दिल और दिमाग में बिहार चलते रहता है। तेजस्वी यादव गडकरी को सीधा कहते हैं कि देखिए, हमने पूर्वांचल एक्सप्रेस मांगा है क्योंकि देखिए लोग जब आवागमन उनकी जो है उन, उसमें उन्हें सहूलियत मिल जाएगी और उनको कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तेजस्वी यादव बिहार के लिए स्पेशल स्टेटस का मांग भी करते हैं। पटना यूनिवर्सिटी के लिए जो लोग चिल्लाते रहते हैं दिन भर छात्र की इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलना चाहिए, तेजस्वी यादव उन बच्चों के मांग को भी अपने माध्यम से रखते हैं। मतलब ये कि तेजस्वी यादव साफ साफ नितिन गडकरी से वो सारी चीजें मांग रहे थे जो बिहार के लिए आवश्यक है। ये बात और है कि नितिन गडकरी में के हाथ में कई चीज है और कई चीज नहीं भी है, लेकिन तेजस्वी यादव ने अपने तरफ से भरपूर प्रयास किया कि वो सारी चीजें उनको मिल जाए। बिहार के लिहाज से अगर हम बात कर रहे हैं डेवलपमेंट की, तब तेजस्वी यादव ने कहीं ना कहीं अपने भाषण को कहीं दर्ज करने के लिए, या फिर वो जानते हैं कि उनका भाषण मीडिया के खबरों में आएगा, सुर्खियों में आएगा, और अगर सुर्खियों में आता है और प्रधानमंत्री जी इस बात को सुनते हैं तो हो सकता है कि वो तेजस्वी के बातों पर ध्यान दे दे।
इसीलिए हमने सोचा कि आपको ये बताया जाए कि तेजस्वी यादव आखिर कितना बिहार के बारे में सोच रहे हैं और उनका एकमात्र मकसद ये है कि अगर केंद्र का कोई नेता उनको मिलता है तो वो पहली बात यही कहते हैं कि बिहार को स्पेशल स्टेटस का दर्जा दे दीजिए। दूसरी बात कहते हैं कि पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दीजिए। और मंच पर नितिन गडकरी बैठे थे और नितिन गडकरी की तारीफ करते करते धीरे धीरे बोलते बोलते तेजस्वी आखिर अपने उस असल मकसद पर पहुंचे जिसका मायना ये था कि बिहार को स्पेशल स्टेटस मिलना चाहिए और बिहार के पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलना चाहिए। ये सुनकर बिहार के कई लोग खुश हो रहे होंगे और वाकई में तेजस्वी यादव ने ऐसा काम किया है जिस पर आप लोगों को खुश होना चाहिए। स्पेशल स्टेटस का दर्जा मिलता है कि नहीं, पटना यूनिवर्सिटी सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनता है कि नहीं, ये अलग विषय है। लेकिन मुख्यमंत्री अगर मंच पर चढ़कर इस बात का आह्वान कर रहा हो कि हमको मिलना चाहिए, वो इस बात का सबूत है कि आपका उप मुख्यमंत्री कहीं ना कहीं आपके बारे में सोच रहा है। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगी तो आपको हम इत्तला करेंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।